हाँ मैं अक्षरा की बेटी हूँ तो क्या? हाँ मेरे पापा मिस्टर एंड मिसेस शर्मा है तो क्या? हाँ मैं उन्हीं की बेटी हूँ। हाँ मैं गोयंका परिवार से ही बिलोंग करती हूँ। अरे हाँ मैं गोयंका परिवार यानी उसी पीढ़ी से चले हुए आ रही हूँ। यानी कुल मिलाकर मनीष जो मेरे बी नानू लगते हैं वो मेरे सही के बी नानू है। हाँ मैं सही में उनको बोलती हूँ तो क्या? यानी कुल मिलाकर जब रूही अभीरा के बीच में जो संघर्ष चल रहा है वहां पे रूही के सामने आज अभीरा ने सच कबूल किया है, इसीलिए उसने थप्पड़ ही मारा रूही को जोरदार। जहां पे इस बात से नफरत हो रही है अभीरा को कि रूही ने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी। गलती करने के बाद भी सीना जोरी यानी दोस्तों चोर कुछ उल्टा कोतवाल को डांट रहा है। यहाँ पे वो बोलती है कि मुझसे गलती हो गई वगैरह, मुझसे कंफ्यूजन हो गया, और जहां पे अभीरा ने सभी के सामने इस बात को साबित भी कर दिया। आइए जानते हैं कि क्या है असली कहानी, क्यों अभीरा ने रूही को थप्पड़ मारी और क्यों इतना बड़ा बखेड़ा हुआ इस सारे रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पे मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर बात करें Yeh Rishta Kya Kehlata Hai की, तो दोस्तों यहां से कहानी इस तरीके से पलटने वाली है कि अब सभी को यह बात पता चल जाएगा कि अभीरा किसकी बेटी है। और ये सब कुछ इतनी आसानी से नहीं होने वाला दोस्तों। सबसे बड़ी बात करें ना कि अभीरा के पेरेंट्स का नाम बार बार इस शो में आ रहा है, यानी मेकर्स ये हिंट दे रहे हैं व्यूवर्स को कि ये जो शादी का पड़ाव है ना, ये पूरा होने के बाद प्रेगनेंसी का पीरियड वगैरह, जहाँ पे बच्चे नहीं चाहिए वगैरह वगैरह, जो भी चीज़ों को आगे प्लॉट किया जा रहा है, प्लानिंग किया जा रहा है, इसमें से एक बहुत बड़ी कड़ी होने वाली है, वो है अभीरा के रियल पेरेंट्स की। अब अभीरा के रियल पेरेंट्स कैसे हैं, कौन है, ये बात के बारे में कभी ना कभी तो बातें आएंगी सामने। और इसी के लिए अब जब शादी के कार्ड में अभीरा के पेरेंट्स का नाम छापना था, जो काम दिया था रूही को, रूही ने वो भी नहीं किया। भाई रूही के ऊपर दादी सा ने, कावेरी पोद्दार ने भरोसा करके उसे एक काम दिया था कि तुम इस जो गोल्ड प्लेटेड कार्ड है, 24 कैरेट गोल्ड प्लेटेड शादी के कार्ड है ना, इनमें तुम नाम लिखवा देना। किसके? भाई अभीरा के माता पिता के। लेकिन यहाँ पे शादी के कार्ड्स में जब माता पिता के नाम लिखवाने थे तो वो जो रूही अभीरा ने अपने मम्मी पापा के नाम लिख के जो चिट दिया था, रूही ने उसे फाड़ कर फेंक दिया और उसके बाद उसे टाइम नहीं मिला। और उसने क्या बोला कि भाई प्रिंटर्स को जाके भाई लिख दो, भाई वो तो अभीरा शर्मा है, उसके पापा का नाम लिख दो मिस्टर मिसेस शर्मा। और वाह भाई वाह, मिस्टर मिसेस शर्मा, भाई उनका नाम तो होगा, नाम तो लिखो भाई, अक्षरा को अक्षरा का नाम लिखो, अक्षरा शर्मा वगैरह जो भी है तुम नाम तो लिखो। तुम तो अभिमन्यु वगैरह इनका नाम ही लिखना चाहते हो, तुमने सीधा सीधा ये बोल दिया कि शर्मा शर्मा। चलो तुम्हें लिख के दिया था उसने, तुम पढ़ लेते तो शायद उसके बाद तुम और ही नहीं लिखवाती, शायद तुम तो एक और नया बखेड़ा करते, शादी का तो नहीं पता कुछ और ही सीन यहाँ पे होता। क्योंकि तुम्हें जब पता चलता है कि तुम्हारी माँ की हत्यारी कोई और नहीं बल्कि अक्षरा है, हालांकि ये तुम लोगों का एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, जिस कंफ्यूजन के चलते हुए उस कहानी को, उस पीढ़ी को, उस लीप को उस वक्त खत्म कर दिया था। लेकिन अब जब वापस तुम्हारे सामने अक्षरा की बेटी करके सामने आएगी तो तुम उससे भी उतनी ही नफरत करोगी। यानी कुल मिलाकर उस वक्त जो हुआ था उन दोनों बहनों में, फिर से उस चीज को तुम लोग यहाँ पे फिर से दोहराओगे। इसीलिए क्यों ना ये सच को सच को इसी तरीके से दबा कर रखा जाए, कुछ दिन तक टाल कर रखा जाए। और मेकर्स भी यही चाहते हैं, क्योंकि मेकर्स के पास अभी कहानी बहुत है।
मेकर्स के पास शादी का ट्रैक है, फिर प्रेगनेंसी का ट्रैक होने वाला, बच्चे का टेंशन है, फिर करियर होने वाला है, दादी साहब के साथ रूल्स हो गए, रेगुलेशन हो गए, इन सभी के बीच में इस ट्रैक को थोड़ा थोड़ा इसलिए दिखाया जा रहा है क्योंकि कभी भी जरूरत पड़ी तो इस ट्रैक को ये लोग आगे लेकर आ सकते हैं। अब ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अभीरा और रूही के बीच में ये जो टेंस माहौल है ना, इनके बीच में दुश्मनी का जो मंजर है ना, वो बढ़ते ही जाएगा, कम बिल्कुल भी नहीं होगा। कम तो होना ही नहीं चाहिए, वरना इनके बीच का जो इंटेंस माहौल है वो भाई हाई वोल्टेज ड्रामा कहाँ से देगा, किसी को मजा ही नहीं आएगा, शो में कुछ बचेगा ही नहीं। इसीलिए अभीरा और हमारे रूही के बीच में जो माहौल चल रहा है ना, ये आज नया मोड़ लेता है, जहां पे अभीरा रूही को थप्पड़ मारती है ये बोल के कि तुमने मेरे, मेरे पेरेंट्स का नाम नहीं लिखवा, इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी। इसका तो बोलती है कि सॉरी मुझसे गलतफहमी हो गई। फिर अभीरा प्रिंटर्स को फोन लगा के पूछ देती है कि आपने मेरे मम्मी पापा का नाम क्यों नहीं लिखा, तो बोलते हैं कि रूही मैडम ने नहीं लिखने बोला, उसने बोला कि भाई मिस्टर शर्मा और मिसेस शर्मा लिख दो, तो मैंने लिख दिया। इसीलिए अब अभीरा सभी के सामने रूही को थप्पड़ मारती है और रूही उल्टा, भाई पता है भाई क्या ही बोलेंगे, how dare you, तो भाई इसने बोला कि how dare you, तुमने मेरे मम्मी पापा के साथ कैसे किया। अब ये झगड़ा दो लड़कियों के बीच में था, रूही और अभीरा के बीच में, लेकिन हम भूल रहे हैं कि भाई अभीरा के साथ अरमान है, रूही के साथ रोहित है। तो रोहित आगे आ गया और अभीरा को बोलता है कि भाभी आप थोड़ा गुस्सा कम कर लीजिए, आप थोड़ा ढंग से बात करिए। जहां पर अरमान आता है, तू पहले अपनी भाभी से तमीज से बात करना सीख ले। यानी दोस्तों सीधे और साफ बात में ये दो परिवार अलग अलग होकर एक नए लेवल पर जाने वाले हैं, जहां पर रोहित और रूही एक नए लेवल पर जाएंगे, अभीरा और अरमान एक नए लेवल पर जाएंगे। और ये दोनों जब अलग-अलग हो जाएंगे, इनके बीच में जो एक दो परिवार के टुकड़े बटेंगे, दादी सा इनमें पिस जाएगी। और दादी सा को ये सब कुछ ना पहले से ही पता है, दादी सा पहले से ही जानती है हमारी कावेरी पोद्दार ना बहुत आ, सुलझी हुई एक कैरेक्टर है, क्योंकि उनको सब कुछ पता है, उनको ऐसा दिखाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं हमारी अंतरा जो मैडम है वो निजी ज़िंदगी में वो सुलझी हुई कैरेक्टर ही है, एक बहुत बड़ी हस्ती है भाई, हमारे लिए तो बहुत बड़ी हस्ती है। बेशक ही उनके किरदार को मेकर्स इसी तरीके से दिखाएंगे, जहां पर वो आती हैं अभीरा के शादी के पहले जस्ट। अभीरा तो शादी के पहले भाई अरमान से दो साल का वक्त भी मांगते हैं, बच्चे वगैरह हो, वो कॉन्ट्रैक्ट भी चलता है, लेकिन एक नया कॉन्ट्रैक्ट लेकर आई है दादी साहब, जिस कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक अभीरा एक साल तक काम नहीं कर सकती है। यानी कुल मिलाकर अभीरा एक साल में इस घर को एक वारिस दे दे, ये घर की डिमांड है, या फिर वो कहें कि घर के वारिस के लिए ही ये शादी को करवाया जा रहा है। हो सकता है आजकल ये भी होता है कि घर के वारिस के लिए शादी करवाओ, जल्दी जल्दी वारिस पैदा करवाओ, उसके बाद तुम लोग अपने काम पे लग जाओ। और यही चीज़ें शायद घर में भी चल रही है, जहाँ पे अरमान और अभीरा के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये अभीरा ने अरमान से पहले बातें कर ली है कि मैं अभी आप ये जो बच्चे वगैरह इन सब झंझट में पहले नहीं पड़ना चाहती हूँ। जहाँ पे अरमान बोलता है ऐसा कुछ नहीं होगा, टेंशन मत लो, सारे घर वाले संभाल लेंगे, हम बच्चों के साथ साथ अपने निजी लाइफ के साथ साथ अपना करियर भी फोकस कर लेंगे, हमें सब मैनेज कर लेंगे, तुम टेंशन मत लो, हम दोनों मिलकर रहेंगे। जहाँ पर अभीरा बोलती है कि नहीं अरमान, मुझे ऐसा नहीं करना है भाई, मुझे अपने लाइफ में अपने गोल को सेट किया है मैंने, मुझे कैसे भी करके मुझे आगे बढ़ना है, ये बात बोला जाता है। जहाँ पे सबसे बड़ी बात यह दोस्तों कि अब अभीरा और अरमान ने कुछ भी सोच लिया, चलो मान लेते हैं कि अभीरा और अरमान ने कुछ भी सोच लिया, लेकिन बात एक ही चीज़ पर आके अटकती है, वो है कि इनके बीच का रिश्ता कैसे आगे बढ़ेगा। दो साल के कॉन्ट्रैक्ट के बाद कहानी कहाँ जाएगी, दो साल का जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ उसके बाद अभीरा भी बोलती अरमान से मैं ऐसा ऐसा नहीं कर सकती। तो कुल मिलाकर दोस्तों बहुत सारे पड़ाव हैं, बहुत सारे चिट्टे पट्टे हैं, बहुत सारे ऐसे एंगल आने वाले जहाँ पे अरमान और अभीरा के बीच में चीज़ें बिगड़ सकती है, क्योंकि अभीरा बच्चे नहीं चाहती है, अरमान को बच्चों से बहुत लगाव है, उसे बच्चे चाहिए, उसे क्यूट ऐसा एक अपना परिवार चाहिए, अभीरा और अरमान के प्यार की एक निशानी चाहिए, ये सब कुछ चाहिए। यानी कुल मिलाकर ये दोनों ने डिसाइड कर लिया कि ये जो बातें हैं ना, ये हम फिर से कभी एक और बार कर लेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल हम ऐसी बातें नहीं करेंगे। अब देखना होगा कि ये दोनों मिलकर अभी ये जो बातें नहीं कर रहे वगैरह जो भी है, इसके बारे में क्या होती कहानी, क्या आगे आती है, ये सब कुछ जानने के लिए हमें देखते रहना होगा Yeh Rishta Kya Kehlata Hai को स्टार प्लस पर। और साथ ही साथ दोस्तों ये थी आज आपके पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़ी एक और बहुत बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा जहां पर हम लोगों ने बात किया आज के स्टूडियो में कि कैसे अभीरा अब धीरे धीरे अपने माता पिता के बारे में सबको बताएगी, रूही और अभीरा के बीच में कैसे टेंस माहौल सेट होगी। मैं उम्मीद करूंगा आप लोग को ये जो पॉइंट्स जो वीडियो है बहुत अच्छी लगी होगी। यदि थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो वीडियो को बेशक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों आपके अपने ही YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं वेणु कुमार जल्द ही मिलूंगा आप ही के सामने एक और आपके पसंदीदा शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai जुड़े एक और बड़े अपडेट में। तब तक मुझे दे इजाजत और देखते रहे Yeh Rishta Kya Kehlata Hai को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और पाते रहे इसके सारे अपडेट्स को Times Of Media पर। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।